नमस्कार, मैं हूं अर्पिता आर्य। Bhagya Chakra में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज जानेंगे शनि के योग इतने ज्यादा महत्वपूर्ण क्यों होते हैं और शनि के अशुभ योग और उनसे बचने के उपाय क्या हैं। साथ ही जानेंगे इस समय शनि की स्थिति अलग अलग राशियों के लिए कैसी है। इस पर विशेष चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पंडित शैलेंद्र पांडे जी। बहुत बहुत स्वागत है पंडित जी।
नमस्कार।
तो चलिए सबसे पहले ये समझते हैं कि शनि के योग इतने ज्यादा आखिरकार महत्वपूर्ण क्यों होते हैं।
अर्पिता, ज्योतिष में जिस ग्रह के नाम से लोग सबसे ज्यादा डरते हैं वो शनि है। इसीलिए शनि के बारे में जानना बहुत ज्यादा जरूरी है।
जी।
जैसा अर्पिता ने कहा कि शनि के योग बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। क्यों होते हैं? देखिए, शनि को ग्रहों में सेवक और न्यायाधीश माना जाता है। शनि ही व्यक्ति के कर्म और रोजगार का स्वामी होता है। व्यक्ति के कर्म कैसे होंगे, व्यक्ति का कैरियर कैसा होगा, उसका रोजगार कैसा होगा, ये बात शनि बताता है। शनि का हर योग व्यक्ति के करियर पर और मानसिक स्थिति पर गहरा असर डालता है। आपका करियर कैसा होगा, केवल शनि को ठीक से समझ लिया जाए तो आपके करियर के बारे में तुरंत जानकारी दी जा सकती है। जहां इसके शुभ योग जीवन में सर्वोच्च ऊंचाई देते हैं, अगर शनि के शुभ योग कुंडली में हैं तो ये आपको अपने फील्ड में सर्वोच्च ऊंचाई देंगे। वहीं शनि के जो अशुभ योग हैं ये जीवन को आगे बढ़ने से रोक देते हैं। देखिए, शनि को कहते हैं शनै शनै शचरः सह शनैश्चरः, यानी जो धीरे धीरे चलता है वो शनि है। इसीलिए शनि का अशुभ योग होगा वो भी धीरे धीरे लंबे समय तक प्रभाव डालेगा, और शनि का अगर शुभ योग होगा तो वो भी धीरे धीरे लंबे समय तक प्रभाव डालेगा। इसीलिए शनि के योग इसलिए भी महत्वपूर्ण हैं क्योंकि अगर वो कुंडली में बनते हैं तो उनका प्रभाव बहुत जल्दी समाप्त नहीं होता, उनका प्रभाव बहुत लंबे समय तक आपके जीवन में बना रहता है।
यानी आज पंडित जी हम योग के बारे में बात कर रहे हैं। शनि किसके साथ जाता है, कितना खतरनाक हो सकता है, शायद यही हम समझ रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो अब पहला योग समझ लेते हैं, वो है शनि और राहु। यानी शनि के साथ अगर राहु है तो क्या होगा।
अर्पिता, एक तो नकारात्मक ग्रह शनि सामान्यतः, दूसरा नकारात्मक ग्रह राहु, और अगर ये दोनों निगेटिव ग्रह एक साथ हो गए, शनि और राहु, तो इसका इंपैक्ट क्या होता है? शनि और राहु के योग का प्रभाव क्या है? शनि और राहु का योग होने से व्यक्ति को जीवन में उतार चढ़ाव का सामना करना पड़ता है। शनि और राहु के योग को बहुत सारे लोग ज्योतिष में प्रेत बाधा या पिशाच बाधा जैसा योग कहते हैं, लेकिन मैं सामान्यतः कहूंगा कि ये जीवन में एक बहुत बड़ी बाधा की सूचना है। अगर शनि राहु का कॉम्बिनेशन कुंडली में है तो व्यक्ति को आर्थिक और पारिवारिक बाधाओं का सामना करना पड़ सकता है। पैसे रुपए को लेकर के तो मुश्किलें होंगी ही, उसकी फैमिली लाइफ अच्छी नहीं होगी, उसको पारिवारिक जीवन में हमेशा मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। और शनि राहु वालों को आमतौर पर गोपनीय तरह की बीमारी होती है जो ठीक तरह से पकड़ में नहीं आती, उसका डायग्नोसिस नहीं हो पाता। कैंसर अगर हुआ तो पकड़ में आएगा चौथे स्टेज पे, तब तक इलाज का समय निकल चुका होगा। यानी कोई ऐसी बीमारी होती है जो ठीक तरह से पकड़ में नहीं आती और व्यक्ति घुलता चला जाता है। शनि राहु का कॉम्बिनेशन एक मन में डर पैदा करता है, भय पैदा करता है। जितने भी फोबिया हैं, मन के जो भय हैं, मन का जो डर है, डरावने सपने आना, अंधेरे में न जा पाना, इस तरह का जो भय है, तेज गाड़ी न चला पाना, ऊंचाई से नीचे न देख पाना, इस तरह के जो फोबियाज हैं, इस तरह के जो बहुत ज्यादा भय हैं जो आपके ऊपर हावी हो जाते हैं, इस तरह के भय आम तौर पर शनि राहु की वजह से बहुत प्रोमिनेंट होते हैं। अगर किसी व्यक्ति के जीवन में फोबिया है, नब्बे प्रतिशत मामले में मान के चलिए कि उसकी कुंडली में शनि राहु का संबंध जरूर होगा, क्योंकि ये संबंध फोबिया पैदा करता है।
पंडित जी, इसको लेकर उपाय क्या किए जा सकते हैं?
देखिए, शनि और राहु का जो संबंध है या शनि का जो नकारात्मक उपाय है, शनि को जब भी हम बेहतर करना चाहेंगे, हम हमेशा अपने रूटीन को सही करेंगे, अपने जीवन को पवित्र बनाएंगे। क्या क्या परिवर्तन करेंगे जीवन में? अगर शनि राहु का योग कुंडली में है तो काले रंग के वस्त्रों का नियमित प्रयोग मत करिए।
कभी से पहन लिया कोई बात नहीं, लेकिन रेगुलर प्रयोग काले रंग के वस्त्रों का मत करिए। शनिवार को सुबह पीपल के वृक्ष में जल डालिए। शनिवार को प्रातः काल उठिए, एक लोटा जल लीजिए और सूर्योदय के पहले इसको पीपल के वृक्ष में डालिएगा। रोज सवेरे जल में जरा सा गोमूत्र डाल करके इस जल से स्नान करिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो इससे आपको लाभ होगा।
बिल्कुल, अब चलिए दूसरे योग को भी समझते हैं और ये दूसरा योग बन रहा है शनि और चंद्र का, यानी शनि और चंद्र का अगर मिला जुला योग है तो वो आपके लिए कैसा है वो समझते हैं।
शनि और चंद्र, चंद्रमा एक बड़ा सॉफ्ट प्लेनेट है, बड़ा कोमल, बड़ा खूबसूरत, ज्योतिष उसे मानता है। और शनि जैसे ही उसको प्रभावित करता है उसके अंदर की जितनी पॉजिटिविटी है वो सब नष्ट हो जाती है। इसीलिए अगर आपकी कुंडली में शनि और चंद्र का संबंध है तो ये चंद्रमा को बुरी तरह खराब करेगा। मैक्सिमम निगेटिविटी जो चंद्रमा को पहुंचाई जा सकती है वो इसमें शनि पहुंचाएगा। और शनि चंद्र के संबंध में व्यक्ति को नशे की आदत, शराब की आदत और नशीली दवाइयों की आदत होती है। बहुत सारे लोग खुद से डॉक्टर बनने लगते हैं, जरा भी प्रॉब्लम हुई ये दवाई खा लो, वो दवाई खा लो, अपने से ही पांच दस दवाइयां रोज खाते हैं। आयुर्वेदिक भी खाते हैं, होम्योपैथी भी खाते हैं, रेगुलर भी खाते हैं। जिन लोगों को ऊट पटांग बेवजह दवाई खाने की आदत होती है, पक्की तौर पे जानिए शनि चंद्रमा का संबंध होगा ही। और दूसरे नंबर पे जिन लोगों को बिना नींद की दवाई खाए नींद नहीं आती है तो वो नशे की ही दवाई, ट्रैंक्विलाइजर ही है, वहां पर भी शनि चंद्रमा का संबंध जरूर होता है। शनि चंद्रमा का संबंध होने से व्यक्ति के अंदर एक क्रिमिनल टेंडेंसी आ जाती है। दूसरों को नुकसान पहुंचाने की आदत, दूसरों को परेशान करने की आदत आ जाती है और व्यक्ति कभी-कभी आपराधिक संगति में पड़ जाता है और अपराध करता है। शनि चंद्रमा का संबंध कुंडली में है और शनि की दशा आ जाए, चंद्रमा की दशा आ जाए, खराब दशा आ जाए, तो ऐसे लोग गंभीर डिप्रेशन का शिकार होते हैं। अब अगर शनि चंद्रमा का संबंध कुंडली में है और दशा खराब आ गई, शनि की दशा आ गई, चंद्रमा की दशा आ गई, तो व्यक्ति घनघोर डिप्रेशन का शिकार हो जाता है और सुसाइड तक चला जाता है, ऐसा भी देखा गया है।
शनि चंद्रमा का जब संबंध होता है तो आदमी के अंदर निगेटिविटी के वाइब्रेशन आ जाते हैं। इसका पॉजिटिव पक्ष भी है, लेकिन नब्बे प्रतिशत इसका निगेटिव पक्ष होता है और ये नकारात्मक पक्ष आपके तरंगों को, आपके वाइब्रेशंस को खराब कर देता है। लोग कहते हैं ना कि उनकी नजर बहुत बुरी है, वो जिस बारे में बोलते हैं वो काम नहीं होता। ऐसे लोग शनि चंद्रमा वाले होते हैं। या जिन लोगों को बहुत ज्यादा टेंशन होती है, हर छोटी बात पे नकारात्मक सोचते हैं, हर बात से घबरा जाते हैं, हर बात के अंदर उनको निगेटिविटी दिखाई देती है, शनि चंद्रमा का योग होता है। शनि चंद्रमा का योग इतना बुरा इसलिए भी है क्योंकि चंद्रमा मन का स्वामी है और शनि जब उसको प्रभावित करता है तो आपके मन में दुनिया भर की निगेटिविटी पैदा हो जाती है, जो आपके जीवन पर नकारात्मक असर, आपके जीवन पर निगेटिव इंपैक्ट डाल देती है।
अब हम बात कर रहे थे योग की, तो शनि के साथ जब चंद्र का योग बन रहा है, वो साथ में है और जिस तरीके से उसके नुकसान हो सके वो आपने बताया। अब इसके उपाय कैसे हैं, इनसे अगर बचना हो तो क्या करें?
बिल्कुल, शनि चंद्रमा का अगर योग कुंडली में है तो इससे बचने के उपाय क्या हैं? पहला उपाय, सोमवार का उपवास रखिए। सोमवार का उपवास रखना अच्छा होता है, या आप एकादशी का उपवास भी रख सकते हैं और इस दिन केवल दूध और जल का सेवन करिएगा। रोज सुबह एक सौ आठ बार ओम जूं सह माम पालय पालय इस मंत्र का जप करिए, या रुद्राष्टक पढ़िए, या नमः शिवाय का जप करिए। शनिवार को अस्पताल में दवाइयों का दान करिए या शनिवार को निर्धनों की सहायता करिए। शनि चंद्र के संबंध में दो उपाय और बड़े काम करते हैं। एक, पन्ना पहनने से बहुत फायदा होता है, मेंटल लेवल बिल्कुल दुरुस्त हो जाता है, निगेटिविटी बिल्कुल दूर हो जाती है। और दूसरा उपाय, भगवान शिव की जितनी ज्यादा पूजा आप करें, शनि चंद्र के संबंध होने पर फायदे आपको उतने ज्यादा होंगे। इसका बहुत ज्यादा नकारात्मक प्रभाव आपके जीवन पर नहीं पड़ेगा।
बिल्कुल, अब चलिए आगे बढ़ रहे हैं और तीसरे योग को समझते हैं। और अगर शनि के साथ सूर्य हो तो वो कैसा योग बनता है पंडित जी?
अर्पिता, सूर्य का मतलब दिन का प्रकाश है, शनि का मतलब रात का अंधकार है। एक अंधकार और एक प्रकाश, अब दोनों मिलेंगे अंधकार और प्रकाश, तो इसके परिणाम बड़े अजीब से होते हैं। अगर कुंडली में सूर्य शनि एक साथ बैठे हों, इनका योग हो, तो इसका प्रभाव क्या होता है? सूर्य का मतलब प्रकाश है, शनि का मतलब अंधकार है, इसीलिए ये बड़े अजीब से परिणाम पैदा करता है। सूर्य शनि का योग अगर कुंडली में हो तो बहुत संघर्ष करने के बावजूद बहुत कम सफलता मिलती है। अपार संघर्ष करेंगे फिर भी सफलता कम मिलेगी। सूर्य है शनि के पिता और शनि है सूर्य के पुत्र, इसीलिए सूर्य शनि के संबंध का पिता और पुत्र के रिलेशन पर ज्यादा असर पड़ता है। व्यक्ति को पिता का सुख नहीं मिलता या व्यक्ति के पिता के साथ संबंध बहुत खराब होते हैं, यानी या तो पिता पुत्र में से कोई एक रहता है, अगर दोनों हैं तो दोनों के संबंध खराब होते हैं, अगर दोनों हैं, दोनों के संबंध बेहतर भी हैं तो दोनों एक साथ आसपास नहीं रहेंगे। ये पिता पुत्र के संबंध पर बहुत ज्यादा निगेटिव प्रभाव पैदा कर देता है। सूर्य शनि का संबंध हो तो व्यक्ति को हड्डियों की या स्नायु तंत्र की न्यूरोलॉजिकल समस्या परेशान करती है। सूर्य शनि का संबंध होने से हड्डियों की दिक्कत और न्यूरो प्रॉब्लम होती है जो लंबे समय तक परेशान करती है। शरीर में दर्द, हाथ पैर में झंझनाहट, चक्कर आना, वर्टिगो, चलने फिरने में दिक्कत होना, उम्र बढ़ने के साथ शरीर में कंपन होना, इस तरह की समस्याएं सूर्य और शनि की वजह से पैदा होती हैं। सूर्य आंखों की रोशनी का भी स्वामी है, इसीलिए सूर्य शनि के संबंध में आंखों की रोशनी पर भी नकारात्मक असर पड़ता है कभी-कभी। यानी उम्र बढ़ने के साथ आंखों में ग्लूकोमा होना या आंखों की रोशनी पूरी तरह से घट जाना, इस तरह की संभावना भी सूर्य शनि के संबंध की वजह से बनती है।
पंडित जी, इसके लिए उपाय करना हो तो क्या उपाय करें?
अर्पिता, जो सबसे बड़ी मुश्किल है इस संबंध की, वो सबसे ज्यादा असर डालती है पिता पुत्र के रिलेशंस में। हमने बहुत बार देखा होगा कि पिता पुत्र, अब पिता तो पिता ही हैं, लेकिन पुत्र के साथ संबंध खराब हैं या पुत्र के संबंध पिता के साथ खराब हैं। नब्बे प्रतिशत मामलों में सूर्य शनि का संबंध होगा, या सूर्य शनि की राशि में या शनि सूर्य की राशि में बैठा होगा। क्या उपाय करना चाहिए? रोज सवेरे सूर्य को जल चढ़ाइए, ये रोज सुबह करिए, और रोज शाम को पीपल के वृक्ष में जल डालिए, ऐसा रोज करिए। प्रातःकाल ब्रश करने के बाद सबसे पहले गुड़ खाइए। और एक मंत्र है, विशेष मंत्र देखिए स्क्रीन पर, मंत्र है ओम सूर्य पुत्राय नमः। ओम सूर्य पुत्राय नमः। इस मंत्र का रोज शाम को एक सौ आठ बार जप करिए। अगर आप ऐसा उपाय करते हैं तो सूर्य शनि के इस योग का नकारात्मक प्रभाव बहुत ज्यादा आपके ऊपर नहीं पड़ेगा। और खास तौर से जिन बच्चों के संबंध पिता से अच्छे नहीं हैं या जिन पिताओं के संबंध अपने बच्चों से अच्छे नहीं हैं, उनको ये उपाय जरूर करने चाहिए ताकि अपने पिता के साथ या अपनी संतान के साथ आपके संबंध बेहतर हो जाएं।
बिल्कुल, अब चौथा योग समझते हैं और ये चौथा योग है मंगल और शनि के साथ आने से। अगर मंगल शनि का योग बन रहा है तो किसे कहेंगे इसे?
मंगल का मतलब होता है अग्नि, फायर, और शनि का मतलब होता है वायु यानी हवा। तो आग और हवा का संबंध आग को भड़काता है, एक्सप्लोजन पैदा करता है, विस्फोट पैदा करता है। शनि वायु तत्व का स्वामी है और मंगल अग्नि तत्व का स्वामी है। अगर ये दोनों साथ में बैठ गए, इनका योग बन गया, तो इनका संबंध आग को भड़काएगा और जीवन में विस्फोट पैदा करेगा। शनि मंगल का जो योग है ये दुर्घटनाओं और शल्य चिकित्सा यानी सर्जरी, एक्सीडेंट और सर्जरी का कारण बनता है। शनि मंगल का संबंध कुंडली में हो तो कभी-कभी ये संबंध आकस्मिक ऊंचाइयां भी देता है कि आप अचानक से रातों रात मंत्री बन गए, अचानक से रातों रात फिल्म स्टार बन गए, अचानक से रातों रात आपने कोई ऐसा काम कर दिया, आपका नाम यश बढ़ गया। शनि मंगल का संबंध कभी-कभी सडन डेवलपमेंट या सडन ग्रोथ भी देता है।
लेकिन ये संबंध अंत में भी आकस्मिक परिणाम देता है। शनि मंगल ने अगर आपको ऊंचाइयों पर पहुंचाया है तो ये सडन एंड भी करा सकता है, जिसके लिए व्यक्ति को सतर्क रहना चाहिए। शनि मंगल के योग की मुश्किल ये भी है कि व्यक्ति बहुत ज्यादा कभी-कभी एग्रेसिव होता है, बहुत ज्यादा हिंसक होता है और कभी-कभी क्रोध में आके, वायलेंस में आके गलतियां कर बैठता है, किसी पुलिस कचहरी मुकदमे के चक्कर में फंस जाता है। किया हो या ना किया हो, दुस्साहस के चक्कर में किसी बड़ी समस्या का शिकार हो जाता है अगर कुंडली में शनि मंगल का संबंध बनता है तो। शनि मंगल का संबंध वायुयान दुर्घटना, वाहन दुर्घटना, ट्रेन दुर्घटना, इस तरह के एक्सीडेंट के पीछे आमतौर पर शनि मंगल का संबंध होता है, जिसका ध्यान जरूर रखना चाहिए।
पंडित जी, इसको लेकर उपाय क्या करना चाहिए?
अगर कुंडली में शनि मंगल का संबंध है, सबसे ज्यादा सतर्क होना चाहिए, क्योंकि ये जीवन में सडन चीजें पैदा कर देता है, आकस्मिकताएं ले आता है। क्या उपाय किया जाए? लाल और काले रंग के कॉम्बिनेशंस मत पहनिएगा। लाल और काले रंग का एक साथ प्रयोग बिल्कुल मत करिएगा। वाहन हमेशा सावधानी से चलाएंगे। बिजली की वस्तुओं से और आग की वस्तुओं से सावधान रहेंगे। बिजली और आग की वस्तुओं का हमेशा सावधानी से प्रयोग करेंगे। हर मंगलवार और हर शनिवार हनुमान जी के मंदिर जाएं, उनका दर्शन करें, उनके सामने खड़े होकर या बैठकर हनुमान चालीसा का पाठ करें, उनका दर्शन पूजन करें, आपको लाभ होगा। और शनि मंगल का संबंध अगर कुंडली में है तो सफेद और पीले रंग का प्रयोग आपको जीवन में ज्यादा करना चाहिए, क्योंकि आप सफेद और पीले रंग का प्रयोग करेंगे तो शनि मंगल इससे बैलेंस होंगे और इससे आपको राहत मिलेगी। शनि मंगल का कैसा भी संबंध हो कुंडली में, हनुमान जी की पूजा करना आपके लिए सबसे ज्यादा लाभकारी होगा।
बिल्कुल, अब जरा समझते हैं कि इस समय शनि की स्थिति अलग अलग राशियों के लिए कैसी है। सबसे पहले राशि है मेष राशि।
शनि की स्थिति लगभग दो ढाई साल तक एक राशि पर असर डालती है। अगर हम एट प्रेजेंट देखें, तुरंत की स्थिति देखें कि इस समय शनि आपकी राशि के लिए क्या कर रहा है। मेष राशि की बात करें तो आपके धन और आपके करियर के लिए तो शनि बहुत अच्छा है, और इस समय अगर आप एफर्ट करेंगे, प्रयास करेंगे, मेहनत करेंगे तो आपके जीवन की तमाम रुकावटें इस समय दूर होंगी। करियर के लिए और काम के लिए आपको पूरा परिश्रम इस समय करना चाहिए और आपकी मेहनत से इस समय आपको बड़ा लाभ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है।
अगली राशि है वृषभ राशि।
वृषभ राशि वालों के लिए जो शनि है इस समय एट प्रेजेंट, वो ये कह रहा है कि अभी आपके करियर में बड़ा परिवर्तन होगा। चार नवंबर के पहले आपके करियर में कोई परिवर्तन हो सकता है या हो सकता है कि आप कुछ नया शुरू करें, किसी नए काम की शुरुआत करें। फायदा भी आपको जरूर होगा, संपत्ति का और पद प्रतिष्ठा का आपको लाभ होगा। यानी शनि की जो वर्तमान स्थिति है, ये वर्तमान स्थिति आपके लिए अनुकूल है और इस समय शनि की स्थिति का फायदा आपको जरूर उठाना चाहिए।
बिल्कुल, अब चलिए बढ़ रहे हैं आगे, बात अब मिथुन राशि की करते हैं।
मिथुन राशि वालों के जीवन में इस समय चेंज ऑफ प्लेस दिख रहा है, यानी मिथुन वाले अगर कोई स्थान परिवर्तन करना चाहते हैं, उसके लिए कोई प्रयास किया है, कोई एफर्ट करना चाहते हैं, तो मिथुन राशि वाले इस समय स्थान परिवर्तन कर सकते हैं। लेकिन मिथुन राशि वालों के माता पिता के लिए, खास तौर से पिता के स्वास्थ्य के लिए इस समय समस्या हो सकती है। इसलिए मिथुन राशि के लोग अपने माता पिता के स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखेंगे। खासतौर से पिता के स्वास्थ्य में अगर दिक्कत होती है तो किसी तरह की लापरवाही नहीं करेंगे।
अब वक्त हो चला है आज के सवाल का। पहला सवाल है कुणाल का, जो कि हरियाणा से लिख रहे हैं कि फाइनेंशियली वो कब स्ट्रांग हो पाएंगे।
जी, कुणाल आहूजा ने हमें पलवल हरियाणा से मेल लिखा है। इनकी जन्म की तारीख है चौबीस अगस्त उन्नीस सौ बानवे, बारह बज के पच्चीस ए एम मध्यरात्रि, पलवल हरियाणा। ये पूछ रहे हैं कि मेरे जीवन में आर्थिक मजबूती कब आएगी, क्या मैं नौकरी ही करता रहूं या आगे व्यापार में भी जा सकता हूं? कुणाल, आपकी कुंडली में अभी नौकरी करना ही बेहतर है। अभी आप नौकरी में ही बने रहिए। नौकरी करने में आपके लिए सफलता का समय अभी बाकी है।
व्यापार के बारे में हम दो हज़ार छब्बीस में विचार करेंगे, लेकिन जिसको आप जीवन का बहुत अच्छा समय कहते हैं, जिसको जीवन की उन्नति का समय कहते हैं, वो दो हज़ार पच्चीस के मार्च के बाद आपको मिलेगा और वहां से आपके जीवन में उन्नति होना शुरू हो जाएगा। आर्थिक रूप से भी दो हज़ार पच्चीस के मार्च के बाद आप बेहतर हो जाएंगे। एक पन्ना बनवा करके जरूर पहन लें, छह से आठ रत्ती का पन्ना चांदी की अंगूठी में, दाहिने हाथ की सबसे छोटी उंगली में, बुधवार की शाम को पन्ना बनवा के पहने। और दूसरा काम करें, रोज शाम को एक सौ आठ बार ओम शं शनैश्चराय नमः, shani dev का ये मंत्र रोज शाम को एक सौ आठ बार पढ़ें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
बढ़ रहे आगे, बात अब कर्क राशि की कर लेते हैं पंडित जी।
अगर हम वर्तमान स्थिति देखें कि शनि कर्क राशि पर कैसा प्रभाव डाल रहा है, तो कर्क राशि वालों के स्वास्थ्य में भी दिक्कतें हैं इस समय। स्वास्थ्य को लेकर के आपको अलर्ट होना है, लापरवाही मत करिएगा। और आपकी फैमिली लाइफ पर, आपके पारिवारिक जीवन पर भी संकट दिखाई दे रहा है। तो पारिवारिक जीवन और अपने स्वास्थ्य को लेकर के सतर्क रहिएगा इस समय। वाद विवाद और बाधाओं की समस्या दिखाई दे रही है। हो सकता है आपके महत्वपूर्ण काम इस समय न बने, आपके महत्वपूर्ण काम इस समय बीच में रुक जाएं। चार नवंबर तक विशेष रूप से आप सावधानी रखिएगा अपने फैमिली लाइफ का और अपने स्वास्थ्य का। और अगर किसी तरह की रुकावट आ रही है तो थोड़ी हिम्मत करिएगा, थोड़ा सा इंतजार करिए, कुछ दिनों की बात है, ये बाधाएं आपकी दूर हो जाएंगी।
बिल्कुल। अब अगली राशि है सिंह राशि और सिंह राशि के लिए समझते हैं।
शनि की जो वर्तमान स्थिति है अर्पिता, वो सिंह राशि के लिए मिले जुले परिणाम दिखा रही है। जैसे अगर आपकी राशि सिंह है और आप अविवाहित हैं, विवाह के लिए प्रयत्न कर रहे हैं, तो इस समय आपका विवाह तय हो सकता है। आने वाले दिनों में आपकी शादी फाइनल हो सकती है। लेकिन आपके व्यापार के मामले में, आपकी पार्टनरशिप के मामले में, आपके कारोबार के मामले में इस समय समस्या हो सकती है, उसका ध्यान आपको बनाए रखना होगा।
यानी अगर अविवाहित हैं उस दिशा में कोशिश करिए, शादी हो जाएगी, लेकिन कारोबार और पार्टनरशिप को लेकर के थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा, थोड़ी सावधानी रखिएगा तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा।
बढ़ रहे हैं आगे, बात अब कन्या राशि की कर लेते हैं पंडित जी।
अर्पिता, कन्या राशि वालों के लिए शनि की जो वर्तमान स्थिति है वो उनके लिए लाभकारी है। जैसे शनि की वजह से इस समय आपके शत्रु और आपके विरोधी परास्त होंगे, यानी जो लोग आपके लिए मुश्किलें पैदा कर रहे थे वो आपके सामने अब टिक नहीं पाएंगे। और अगर रोग और बीमारियां भी आपको परेशान कर रही थी तो अब रोग और बीमारियां भी आपके सामने नहीं रहेंगी। यानी अब आपके मजबूती से खड़े होने का समय आ गया है। करियर में परिवर्तन के योग बनेंगे अब, और जो बदलाव आप करेंगे आने वाले समय में, उस परिवर्तन में, उस बदलाव में आपको निश्चित रूप से लाभ होगा। यानी इस समय आगे बढ़ करके अगर आप रिस्क लेते हैं, मजबूती से साहस से आगे बढ़ते हैं, तो इससे आपको फायदा जरूर होगा।
अब बढ़ रहे हैं आगे, बात तुला राशि की भी कर लेते हैं।
तुला राशि वालों के लिए मिश्रित रिजल्ट हैं, मिक्स रिजल्ट हैं शनि के। इस समय जो shani dev हैं वो ये कहते हैं कि संतान प्राप्ति का उत्तम समय है। अगर आप संतान प्राप्ति के लिए प्रयत्न करना चाहते हैं तो इस समय संतान प्राप्ति के लिए प्रयास कर सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ अपने स्वास्थ्य का और अपने वैवाहिक जीवन का ध्यान रखिएगा। स्वास्थ्य को लेकर के और वैवाहिक जीवन को लेकर के इस समय दिक्कतें हो सकती हैं। नर्व को लेके, हड्डियों को लेके, नसों को लेकर के समस्याएं आपको परेशान कर सकती हैं, लेकिन संतान प्राप्ति का उपयुक्त समय है। अगर आपको उसके लिए प्रयास करना है, कोई मेडिकल ट्रीटमेंट लेना है, आई वी एफ वगैरह के माध्यम से जाना है, तो उसमें आपको फायदा होने की संभावना बन सकती है।
अगला सवाल है सुमन का, और ये लिख रही हैं कि इनका स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता है, क्या उपाय करें, कब स्वास्थ्य इनका अच्छा हो सकता है?
जी, सुमन शर्मा जी ने हमें लखनऊ से मेल लिखा है। इनकी जन्म की तारीख है इक्कीस मार्च उन्नीस सौ सत्तर, तीन बज के पैंतालीस मिनट दोपहर में। जन्म स्थान है बाराबंकी। मेल लिखती हैं लखनऊ से। ये लिख रही हैं कि मेरा स्वास्थ्य कब बेहतर होगा और अपना मकान मेरा कब तक बन पाएगा।
सुमन जी, मुख्यतः आपको अपनी हड्डियों की समस्या का और अपनी आंखों की समस्या का ध्यान देना है और ये ध्यान आप बनाए रखिएगा जून दो हज़ार चौबीस तक। जून दो हज़ार चौबीस के बाद आपके स्वास्थ्य में सुधार होता दिख रहा है और जून दो हज़ार चौबीस के बाद ये भी दिख रहा है कि आपको संपत्ति का फायदा होगा, कोई बना बनाया मकान या बना बनाया फ्लैट आप खरीद पाएंगी। स्वास्थ्य को लेके आपकी जो स्थिति है वो लापरवाही की है, तो कृपा करके स्वास्थ्य के मामले में लापरवाही मत करिए। रोज सुबह एक बार राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करिएगा, ये आपके लिए बहुत जरूरी है। और एक माणिक्य बनवा के लगभग छह सात रत्ती का माणिक्य तांबे या सोने की अंगूठी में, दाहिने हाथ की अनामिका अंगुली में रविवार को सवेरे अगर आप धारण करें तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। एक माणिक्य पहनिए और राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करिए, आपको लाभ जरूर होगा।
अब बढ़ रहे हैं आगे, बात वृश्चिक राशि की करते हैं पंडित जी।
वृश्चिक राशि वालों का जीवन जिस स्थिति में है अर्पिता, शनि तो उसमें बड़ा रोल प्ले कर ही रहा है, लेकिन बाकी भी ग्रहों की वजह से इनका जीवन एक बड़े परिवर्तन के दौर से इस समय गुजर रहा है। और शनि का प्रभाव यह है आपके लिए कि आने वाले समय में आपके स्थान में परिवर्तन हो सकता है, आपका चेंज ऑफ प्लेस हो सकता है। अगर उस दिशा में कोशिश कर रहे हैं पक्के तौर पे सफलता मिलेगी। आपके करियर में भी इस समय बड़े बदलाव होंगे और अगर आप बुद्धिमानी से सोच समझ करके बदलाव करते हैं तो ये बदलाव फायदेमंद होंगे, लेकिन परिवर्तन जरूर होंगे। इसलिए सोच समझकर ठंडे दिमाग से आप निर्णय लीजिएगा ताकि इन परिवर्तनों से आपको फायदा हो सके।
बिल्कुल। अब धनु के लिए समझते हैं कि धनु राशि वालों के लिए शनि कैसा रहेगा।
बड़े लंबे समय तक अर्पिता धनु राशि पे शनि की साढ़े साती रही है और घूम फिर कर चूंकि शनि वक्री हो गया तो साढ़े साती ने फिर इनको पकड़ लिया, यानी कुछ न कुछ उतार चढ़ाव जीवन में इनके लंबे समय से चल रहा है। अगर हम इस समय की बात करें कि शनि का इंपैक्ट क्या है आपके ऊपर, तो देखिए, एक तो आपके रुके हुए बहुत सारे काम पूरे होंगे, लेकिन ये काम पूरे होंगे झंझटों के साथ। मिलेगा सब, होगा सब, लेकिन झंझट जरूर होंगे।
जीवन की तमाम समस्याएं हल होंगी, लेकिन उसके लिए आपको तनाव भी झेलना पड़ेगा, टेंशन भी झेलना पड़ेगा, विरोध भी झेलना पड़ेगा। यानी सौ रुपए का अगर फायदा होगा तो उसमें पचास रुपए का टेंशन भी साथ में मिलेगा, क्योंकि शनि अभी वक्री हैं। तो आप अपने समय का इस्तेमाल करिए, आप फायदा उठाइए, लेकिन थोड़ा सा ये मेंटली तैयार रहिएगा कि थोड़े से झंझट, थोड़ी सी बाधाएं इस समय आएंगी, उन बाधाओं को फेस करते जाइएगा, प्रॉब्लम से आप बचते चले जाएंगे।
बढ़ रहे आगे, अब मकर राशि को भी समझते हैं।
मकर का स्वामी स्वयं शनि है और मकर वालों पे साढ़े साती अंतिम हिस्से में आ गई है। इसीलिए मकर राशि वालों को मैं बता दूं कि अपने पारिवारिक जीवन का, अपनी फैमिली लाइफ का और अपनी आर्थिक समस्याओं का ध्यान रखिएगा। आपके पारिवारिक जीवन में, आपकी फाइनेंशियल कंडीशन में इस समय दिक्कतें हो सकती हैं, सतर्क हो जाइए। वाहन दुर्घटना ना हो, किसी तरह की चोट चपेट ना लगे, इसका ध्यान रखिए। और इस समय एक बात मेंटली समझ लीजिएगा कि आप छोटे से छोटा काम करेंगे उसमें बाधा जरूर आएगी, तो मेंटली आपको एफर्ट ज्यादा करना होगा। सफलता मिलेगी लेकिन बाधाओं के बाद, इसलिए आपको अपने प्रयास थोड़े बढ़ाने होंगे। अगर आप एफर्ट ज्यादा करेंगे, थोड़ा अनुशासित रहेंगे, चोट चपेट से बचेंगे, तो ये समय भी आप आसानी से निकाल लेंगे।
अगला सवाल है भावना का, राजस्थान से ये लिख रही हैं कि इनका दूसरा विवाह कब तक हो पाएगा।
जी, भावना राजस्थान से हमें मेल लिखती हैं। इनकी जन्म की तारीख है इक्कीस अप्रैल उन्नीस सौ चौरासी, छह बज के चौवालीस मिनट शाम को, बारन, राजस्थान। ये लिख रही हैं कि पति का देहांत हो चुका है, मेरे दूसरे विवाह की संभावना क्या है और जीवन को कैसे बेहतर किया जाए। देखिए भावना, आपकी जो कुंडली है उसके हिसाब से आप दूसरे विवाह की तरफ ना जाएं तो आपके लिए ज्यादा बेहतर होगा। और अगर जाना ही है तो कम से कम दो हज़ार पच्चीस तक रुकें, जब आपका बेहतर समय होगा तब उस हिसाब से समझने का प्रयास करेंगे। लेकिन ईमानदारी की सलाह यह है कि आप दूसरा विवाह ना करें। दूसरी बात यह है कि अगर आप अपने जीवन को बेहतर करना चाहती हैं, संतान पक्ष को, अपनी आर्थिक स्थिति को, रोज सुबह एक बार विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें। और महीने में दो एकादशी आती है, दोनों एकादशी का उपवास रख के भगवान विष्णु की उपासना करें तो आपके लिए बहुत बेहतर होगा।
बढ़ रहे हैं आगे, बात अब कुंभ राशि की करते हैं पंडित जी।
कुंभ राशि का स्वामी भी शनि ही है और इस समय शनि बैठे भी कुंभ राशि में हुए हैं। तो अगर हम शनि के प्रभाव को कुंभ राशि पर समझें तो अगर आप अविवाहित हैं, विवाह के लिए बिल्कुल सही समय है, आपका विवाह हो सकता है। अगर आप व्यापार करना चाहते हैं, कारोबार में तरक्की करना चाहते हैं, तो आपके कारोबार के लिए भी ये समय बहुत अच्छा है। यानी आपके व्यापार, विवाह, कारोबार के लिए बढ़िया समय है। लेकिन स्वास्थ्य का बहुत ध्यान रखिएगा, क्योंकि स्वास्थ्य को लेकर के इस समय दिक्कतें दिख रही हैं और काम का अत्यधिक दबाव, काम का जरूरत से ज्यादा प्रेशर भी आपको परेशान कर सकता है। उसका ध्यान बनाए रखना आपके लिए जरूरी होगा।
बिल्कुल। अब आखिरी राशि की बात करते हैं और वो है मीन राशि।
मीन राशि वालों के लिए भी ये समय परिवर्तन का है शनि की वजह से। तो मीन राशि वालों के जीवन में बड़े परिवर्तन होंगे। खास तौर से अगर देश में हैं तो विदेश में जाएंगे, अगर विदेश में हैं तो स्थान परिवर्तन करें या वापस अपने देश में आएं। जीवन में करियर और स्थान को लेके कोई बहुत मेजर परिवर्तन होगा, ऐसा लग रहा है आने वाले समय में। लेकिन इस समय आंखों की समस्या से और नसों की समस्या से आपको सावधान रहना होगा, क्योंकि स्वास्थ्य के मामले में थोड़ी दिक्कतें आपके लिए बन रही हैं। और अगर कोई बड़ा परिवर्तन आता ही है तो उसको लेके घबराइए नहीं, उस परिवर्तन को स्वीकार करिए, क्योंकि आगे चल करके ये परिवर्तन आपके लिए फायदेमंद जरूर होगा।
बिल्कुल। तो बहुत बहुत शुक्रिया पंडित जी आज हमारे साथ जुड़ने के लिए। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए aaj tak.